Hi guys, welcome back. आज हम बात करने वाले हैं बर्ड फ्लू के बारे में। बर्ड फ्लू का आपने बहुत बार नाम सुना होगा, न्यूज़ वगैरह में भी काफ़ी आता रहता है जब ये फैलता है। तो बर्ड फ्लू बेसिकली किन को होता है और क्यों होता है, थोड़ा सा इसके बारे में जानना ज़रूरी बनता है। जैसे कॉमन कोल्ड होता है ना, मतलब सर्दी जुकाम जैसे हो जाता है सिंपली, तो इसी तरीके से जो होता है बर्ड फ्लू भी बर्ड्स को बर्ड्स से, यानी कि पक्षियों को पक्षियों से जो फ्लू होता है उसको बर्ड फ्लू बोलते हैं। तो इसकी बेसिकली दो वैरायटी होती है, एक होती है एच फाइव एन वन, दूसरी होती है एच सेवन एन नाइन। तो ये केवल इंडिया में ही नहीं फैलता, कुछ ऐसे देश हैं जैसे कि एशियन जो कंट्रीज़ होते हैं, यूरोप में, इन सब कंट्रीज़ में बीच बीच में ये फैलता रहता है। जब पक्षियों के द्वारा जो कंटामिनेटेड जो वाटर होता है, जैसे कुछ लोग पोल्ट्री फार्म वगैरह में काम करते हैं या पोल्ट्री फार्म वगैरह होते हैं जिन लोगों के, तो वहाँ पर वो पक्षियों के लिए पानी रखते हैं, तो उन पक्षियों का जो पानी होता है वो कंटामिनेटेड हो जाता है जब वो उसको पीते हैं। किसी भी तरीके से वो पानी जो है, अगर नॉर्मल जो इंसान होते हैं वो उनके यूज़ में आ जाए तो ये फैल सकता है। दूसरा, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो नॉन वेजिटेरियन होते हैं, जैसे कि चिकन वगैरह कुछ लोग खाते हैं, तो जब ये कच्चे पके हुए होते हैं तो उस स्थिति में भी उन लोगों में ये वायरस ट्रांसमिट हो सकता है। अब इसके लक्षण जो होते हैं वो बिल्कुल सिंपल कॉमन कोल्ड की तरह ही इसके लक्षण होते हैं, जैसे कि बुखार, खांसी, गले में दर्द, कुछ निगलने में गले में दर्द होना, और इसके साथ साथ थकावट, पूरे शरीर में दर्द, और इसके साथ साथ नाक बहना, नाक बंद हो जाना, सर में दर्द ज़्यादा रहता है, और इसके साथ साथ आंखें लाल हो जाती है, जैसे कि आपने कॉमन कोल्ड यानी कि सर्दी जुकाम जो होता है उसके अंदर जो लक्षण होते हैं उनमें देखा होगा। क्या इतने ही लक्षणों से ये बीमारी पीछा छोड़ देती है? नहीं, कभी कभी ये बीमारी जो है, जो इन्फेक्शन होता है वो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जब होता है तो खांसी, जुकाम इस तरह की दिक्कतें होती हैं, लेकिन जब वो इन्फेक्शन नीचे की तरफ चला जाता है यानी कि लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में जब इन्फेक्शन हो जाता है, यानी कि आपके फेफड़ों के अंदर जब इन्फेक्शन चला जाता है, तो उस स्थिति में उस व्यक्ति को न्यूमोनिया हो सकता है, उसको ब्रीदिंग डिफ़िकल्टी हो सकती है और उस व्यक्ति की जान भी जा सकती है। जान जाने के लेवल तक ये जो है इन्फेक्शन बहुत कम लोगों को होता है, बहुत कम लोग इसकी वजह से बहुत ज़्यादा सीरियस रूप से बीमार होते हैं, ऐसा बहुत ही रेयर होता है। लेकिन यदि इससे पीड़ित होने वाला व्यक्ति बुजुर्ग हो या किसी और बीमारी से पहले से ही बीमार हो, जैसे कि डायबिटीज़, कोई हार्ट की बीमारी, या फिर उस व्यक्ति का इम्यून सिस्टम कॉम्प्रोमाइज्ड हो, इम्यून सिस्टम डाउन हो, तो उस स्थिति में उस व्यक्ति को बहुत गंभीर रूप से बीमार कर सकती है ये बीमारी। और एक बार ये किसी इंसान को हो जाए तो वो इंसान इस बीमारी को दूसरे लोगों में भी ट्रांसमिट कर सकता है। अब इसके ट्रीटमेंट की बात करते हैं तो इसमें जो ट्रीटमेंट चलता है वो एंटीवायरल चलता है। बेसिकली टेमीफ्लू वगैरह की जो दवाइयाँ आती है, इस तरह की दवाइयों से ये ठीक हो जाता है। और कुछ कुछ देशों की जो गवर्नमेंट होती है वो एच फाइव एन वन जो ये वायरस टाइप होता है, इसको, इसके लिए वैक्सीन भी वो अपने लोगों को प्रोवाइड करवा देती है। इतनी सिंपल सी छोटी छोटी सी बातें थी बर्ड फ्लू के बारे में, जो कि बहुत अनकॉमन है, मतलब आप लोगों को इसके बारे में और कहीं से नहीं पता चलेगा जल्दी से, इसलिए मैंने सोचा कि चलो एक वीडियो तो इसके ऊपर बना ही देते हैं। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिख करके बता दीजिएगा। चैनल की सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करो। Thank you.